Hello everyone, स्वागत है आपका दस Dumdaar Rojbolejaanewaleevakya की Series के पार्ट 108 में। इस Series के हर एक पार्ट में हम बड़े ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। सो गाइज, आज का हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, अब हमारी इज्जत तुम्हारे हाथ में है। इसको English में बोलेंगे, our honour is in your hands now. Our honour is in your hands now. Honour means इज्जत। अब हमारी इज्जत तुम्हारे हाथ में है। Our honour is in your hands now. या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो, our honour lies in your hands now. Our honour lies in your hands now. अब हमारी इज्जत तुम्हारे हाथों में है। Our honour is in your hands now या फिर our honour lies in your hands now. Second sentence is, ये भेदभाव क्यों? Why this discrimination? Why this discrimination? Discrimination का मतलब होता है गाइस भेदभाव। ये भेदभाव क्यों? Why this discrimination? Third sentence is, मैं जो कर सकता था मैंने कर दिया। I did all I could. I did all I could. मैं जो कर सकता था मैंने कर दिया। I did all I could. Fourth sentence is, शुरू शुरू में सबके साथ ऐसा होता है। इसको हम English में दो तरीकों से बोलते हैं guys. First one is, initially it happens to everyone. Initially it happens to everyone. And second one is, in the beginning it happens to everyone. In the beginning it happens to everyone. Initially और इन द बिगिनिंग, इन दोनों का ही मतलब होता है शुरू शुरू में, शुरुआत में। शुरू शुरू में सबके साथ ऐसा होता है। Initially it happens to everyone या फिर in the beginning it happens to everyone. Fifth sentence is, ऊपर वाले की माया ऊपरवाला ही जाने। Only God knows what he does. Only God knows what he does. ऊपर वाला क्या करता है, उसकी क्या माया है, वो सिर्फ ऊपरवाला ही जानता है। ऊपर वाले की माया ऊपरवाला ही जाने। Only God knows what he does. Six sentences, बच्चे को पसंद नहीं है कि कोई उसके गाल खींचे। The baby doesn't like someone pulling his cheeks. The baby doesn't like someone pulling his cheeks. Cheeks को पुल करने का मतलब होता है गाइस गाल खींचना। बच्चे को पसंद नहीं है कि कोई उसके गाल खींचे। The baby doesn't like someone pulling his cheeks. Seven sentences, वो पहले से ही कर्ज में डूबा हुआ है। He is already under debt.
He is already under debt. Debt का मतलब होता है गाइस कर्ज, कर्जा। इसको हम डेट बोलते हैं, डेप्ट नहीं बोलते। बी यहाँ पर साइलेंट होता है। वो पहले से ही कर्ज में डूबा हुआ है। He is already under debt. Eight sentences, मुझे तो यकीन ही नहीं होता। It's hard to believe. It's hard to believe. मुझे तो यकीन ही नहीं होता, यकीन करना मुश्किल है। It's hard to believe. Nine sentences, मैं उससे एक दो बार ही मिला हूँ। I have met him only once or twice. I have met him only once or twice. Once or twice means एक या दो बार। मैं उससे एक दो बार ही मिला हूँ। I have met him only once or twice. Last sentence of the day is, उसने तुम्हें उल्लू बना दिया। He tricked you. He tricked you या फिर आप बोल सकते हो he fooled you. He fooled you. उसने तुम्हें बेवकूफ़ बना दिया, उल्लू बना दिया। He tricked you या फिर he fooled you. So guys that's all for today. I hope ये सारे सेंटेंसेस आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। इनमें से आपका फेवरेट सेंटेंस कौन सा था मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे कल इसके नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।